हेलो एवरीवन, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ प्योर सब्सटेंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टाइप्स ऑफ प्योर सब्सटेंस जो है दो टाइप में बांटा गया है प्योर सब्सटेंस को, Element और compound को। तो अब समझेंगे कि Element क्या होता है। Element जो वैसा सब्सटेंस जो एक ही टाइप के एटम से मिलकर के बने होते हैं, यानी it is a pure substance in which only one type of atom present, तो वो सब्सटेंस Element कहलाएगा। तो जैसे फॉर एग्जांपल आयरन हो गया, कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन, ये सभी Element है। वो क्यों, आपको मैं एक ट्रिक से समझाना चाहूँगा। ये यहाँ पे आप देखिए, अगर हाइड्रोजन Element है, मान लेते हैं कि हाइड्रोजन Element है, तो हाइड्रोजन Element कैसे बना है, यानी हाइड्रोजन Element में सिर्फ हाइड्रोजन का ही एटम है। जैसे ये ऑक्सीजन एटम है तो ऑक्सीजन एटम में, सॉरी Element में ऑक्सीजन का ही एटम प्रेजेंट है, यानी ये ऑक्सीजन Element वैसा सब्सटेंस है, हाइड्रोजन Element वैसा, हाइड्रोजन Element वैसा सब्सटेंस है जिसमें सिर्फ हाइड्रोजन का ही एटम है, ऑक्सीजन Element वैसा सब्सटेंस है जिसमें ऑक्सीजन का ही एटम प्रेजेंट है। यानी आप समझ में आया आपको कि Element का जो फॉर्मेशन हुआ है वो सेम टाइप के एटम से मिलके हुआ है, तो वो चीज़ है। यानी ओवरऑल रिजल्ट निकालें, यानी एटम से मिल कर के Element बनता है। तो आपको ये समझ में आया। तो अब, अब यहाँ पे मैं आपको ये समझाना चाहूँगा Compound, ठीक है। Compound में क्या है, देखिए ध्यान से देखिएगा, वैसा प्योर सब्सटेंस जिसमें दो या दो से अधिक टाइप के Element कंबाइंड रहते हैं chemically in a fixed ratio में। फिर से देखिए, it is a pure substance in which two or more types of elements combined chemically. तो यहाँ पे ये समझ में आता है कि दो या दो से अधिक टाइप के Element कंबाइंड हुए हैं। अब मैं आपको यहाँ आता हूँ लेकर के ट्री के पास। अभी आपने हाइड्रोजन Element बनाया, ऑक्सीजन Element बनाया, हाइड्रोजन एटम से हाइड्रोजन Element बनाया, ऑक्सीजन एटम से ऑक्सीजन Element बनाया आपने। अब मैं क्या करूँगा, Element और Element मिल करके एक Compound बनाऊँगा। जैसे देखिए, हाँ, हाइड्रोजन एक अलग डिफ-, अलग टाइप का Element है, ऑक्सीजन एक अलग टाइप का Element है, यानी दो डिफरेंट टाइप के elements कंबाइंड हुए हैं केमिकली, और अब जो सब्सटेंस बना है वो आपका Compound है। तो अब आपको ये समझ में आया होगा कि Element और Element मिल करके Compound बनता है, बट वहाँ पे Element क्या होना चाहिए, एक ही टाइप के नहीं, डिफरेंट टाइप के elements होना चाहिए। तो ये क्लियर हुआ आपका। अब यहाँ पे देखिए, जो डिफरेंट टाइप के elements तो कंबाइंड हुए हैं तो Compound तो बना है, बट वो डेफिनेट रेशियो में होना चाहिए। देखिए क्यों, क्योंकि अगर देखिए वाटर मॉलिक्यूल्स में अगर एक वाटर मॉलिक्यूल्स लिया जाए तो एक ही दो एटम होगा हाइड्रोजन का और ऑक्सीजन का एक एटम होगा, ये फिक्स्ड है। एक मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर में दो एटम ऑफ हाइड्रोजन होगा, एक एटम ऑफ ऑक्सीजन होगा, ये हमेशा फिक्स्ड होता है, इसलिए डेफिनेट रेशियो में ऐसा, ये कंबाइंड रहता है। जो केमिकली कंबाइंड हुआ है ये Element Element वो डेफिनेट रेशियो में।
तो आई होप कि आपको ये Element और Compound में डिफरेंस समझ में आया। फिर से मैं बता रहा हूँ, Element जो बना है वो एटम से बना है, Element जो बना है वो सेम एटम से बना है, बट Compound जो बना है वो डिफरेंट डिफरेंट Elements से बना है। यानी कहा जाए तो एटम से मिलके Element और Element से मिलके Compound बना है। तो देखिए Compound का एग्जाम्पल, जैसे H two O, H two O में एच Element ऑक्सीजन Element मिलके एच टू ओ बना है। जैसे C O two, C O two में क्या हुआ है, सी ओ टू में अगर मैं दिखाना चाहूँ तो आपको सी ओ टू में क्या हुआ है, कार्बन Element ऑक्सीजन Element मिलकर सी ओ टू बना है। बट ये देखिए इसमें कार्बन एक एटम होगा, ऑक्सीजन का दो एटम होगा, एक मॉलिक्यूल ऑफ सी ओ टू में, यानी ये फिक्स्ड है, ऐसा हमेशा ऐसा ही रहेगा, फिक्स्ड रहेगा। तो वो एक चीज़ है। देखिए सोडियम क्लोराइड में एन ए Element है और क्लोरीन Element है, मिलके दो डिफरेंट Element यहाँ भी है। तो Compound में कम से कम दो Element होना ज़रूरी है या दो से अधिक टाइप के होना ज़रूरी है, दो टाइप का होना चाहिए, दो से अधिक टाइप का होना चाहिए, इसके डेफिनेशन में है। और केमिकली कंबाइन होना चाहिए, ये आपको पूछा जाएगा। और दूसरी चीज़ ये डेफिनेट रेशियो में होता है, ये भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, डिफरेंट टाइप्स, केमिकली और मिक्स्ड और डेफिनेट रेशियो में। तो वो एक चीज़ है, आपको ये Compound से यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं। अगर पूछ दिया जाएगा टीन क्या है, टीन क्या है, Compound है या Element है, तो ये टीन जो है Element है, क्योंकि टीन में सिर्फ टीन, टीन का ही एटम प्रेजेंट है। लेकिन मैं बोल दूँ कि अगर मैं बोलूँ कि साल्ट क्या है, तो साल्ट जो है Compound है, क्योंकि साल्ट का फार्मूला एन ए सी एल होता है। एन ए सी एल में देखिए एन ए सी एल, एन ए एक Element अलग टाइप का है, क्लोरीन एक अलग टाइप का है, तो साल्ट इज अ Compound. तो इस तरह से क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछे जाएंगे। आई होप कि आपको ये बेहतर समझ में आया होगा। अगर सच में समझ में आया है तो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लेना चाहिए, और लगता है कि वीडियो शेयर करना भी चाहिए तो कर लेना चाहिए। Thank you so much.